Hello friends, welcome in the perfect physio tutorial YouTube channel. मैं भुवनेश्वर और आपके लिए लेकर आया हूँ very most important topic types of muscle work या Types of muscle contraction. इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे, कौन कौन से टाइप्स होते हैं मसल कॉन्ट्रैक्शन के या मसल वर्क के और उसके एग्जांपल्स क्या क्या हैं, इसमें हम डिटेल डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें मसल कॉन्ट्रैक्शन की, तो मसल कॉन्ट्रैक्शन मीन्स होता है अब muscle fibre generate tension when properly stimulated by nervous system और बाय इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस। जब हमारा मसल का फाइबर जो है, मसल फाइबर्स जो होते हैं वो स्टिमुलेट होते हैं किसके द्वारा, नर्वस सिस्टम के द्वारा या फिर इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस के द्वारा, तो वो टेंशन जनरेट करते हैं मसल में या मसल फाइबर में। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, फिजियोलॉजिकल प्रोसेस को मसल कॉन्ट्रैक्शन। जब टेंशन जनरेट करेंगे तो इसकी वजह से मसल की लेंथ में चेंज भी हो सकती है, नहीं भी चेंज हो सकती है, लेकिन जो टेंशन जनरेट करने की प्रोसेस है, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, मसल कॉन्ट्रैक्शन। अगर हम Types of muscle work की बात करें या मसल कॉन्ट्रैक्शन की बात करें तो जो Types of muscle work है या मसल कॉन्ट्रैक्शन है, दो टाइप्स के होते हैं, Static muscle work और Dynamic muscle work. ये Static muscle contraction और Dynamic muscle contraction, जैसा कि हम आगे देख रहे हैं अभी। अगर हम स्टैटिक वर्क की बात करें, इसमें no mechanical work is perform, इसमें कोई मैकेनिकल वर्क नहीं परफॉर्म होता है। मैकेनिकल वर्क is performed मतलब जो हमारा डायनेमिक वर्क होता है, Dynamic muscle work होता है, उसमें मैकेनिकल वर्क परफॉर्म होता है। अगर हम Static muscle work की बात करें तो posture और position, joint position is maintained throughout the muscle contraction. Static muscle contraction में कॉन्ट्रैक्शन में क्या होता है, जो जॉइंट की पोजीशन है, पॉस्चर है, वो throughout muscle contraction maintain रहता है। बट अगर हम डायनेमिक की बात करें तो joint motion is produced through the muscle contraction. इसमें क्या होता है, जॉइंट का मोशन होता है, मतलब इसमें जॉइंट का जो पोजीशन है, पॉस्चर है, वो मेंटेन नहीं होता है। अगर हम Static muscle work की बात करें तो इसमें जो हमारा स्टैटिक वर्क में आता है, पहला है Isometric muscle contraction या isometric muscle work. Isometric muscle contraction में क्या होता है, है ना muscle contract producing force without changing the length of the muscle. Means muscle में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, मीन्स मसल में टेंशन तो जनरेट हो रहा है, बट मसल की लेंथ में जब कोई चेंजमेंट ना हो तो उसे हम क्या बोलते हैं, isometric muscle contraction. Iso means होता है सेम, मेट्रिक मीन्स मेजरमेंट। तो जब कोई मसल के लेंथ में न चेंज हो और टेंशन जनरेट हो तो वो आएगा Isometric muscle contraction के अंतर्गत। Muscles are not always directly involve in the production of joint movement. और जो ये आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होता है जिन मसल्स में, वो डायरेक्टली जो है इन्वॉल्व नहीं होती हैं जॉइंट मूवमेंट में। मीन्स जिस टाइम आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा होता है उस टाइम जॉइंट का मूवमेंट नहीं होता है, डायरेक्टली ये इन्वॉल्व नहीं हो पाती। जैसा कि आप देख रहे हैं इमेज में, ये देखिए muscle contraction isometrically muscle contract कर रही है। जैसे ये देखिए नो मूवमेंट, डंबल होल्ड किए हैं तो जॉइंट का कोई मूवमेंट हो रहा है नहीं ना, लेकिन मसल्स जो हमारी है वो आइसोमेट्रिकली कॉन्ट्रैक्ट कर रही है।
Then अगर हम Dynamic muscle work की बात करें तो डायनेमिक जो वर्क है इस इसमें मसल्स का जो एक्शन है, मसल वर्क करते हैं वो थ्री तरीके से। एक है isotonic muscle contraction, isokinetic muscle contraction, then isoinertial muscle contraction. जो Isotonic muscle contraction होता है वो दो टाइप्स के होते हैं, कंसेंट्रिक Isotonic muscle contraction और Eccentric Isotonic muscle contraction. अब क्या होता है हम डिटेल में देखते हैं। सबसे पहले अगर हम Isotonic muscle contraction की बात करें तो this is this term is commonly used to define muscle contraction in which the tension is constant throughout the range of motion. Means इसमें क्या होगा, टेंशन तो जनरेट होगा और टेंशन कांस्टेंट रहेगा, बट मसल की लेंथ में चेंजमेंट होगा। मीन्स अगर इसे कहें तो है नहीं muscle contract producing force with changing the length of the muscle. मतलब मसल्स में टेंशन जनरेट होने के साथ साथ मसल की लेंथ में भी चेंज देखने चेंजमेंट देखने को मिल रहा है। ये Isotonic muscle contraction two types के होते हैं, कंसेंट्रिक Isotonic muscle contraction और Eccentric Isotonic muscle contraction. जब कंसेंट्रिक में क्या होता है, जब मसल्स की लेंथ में चेंज हो, मतलब मसल्स में टेंशन जनरेट हो साथ ही साथ मसल की शार्टनिंग हो, तो हमारा आ जाएगा कंसेंट्रिक Isotonic muscle contraction. और जब मसल्स में टेंशन जनरेट हो साथ ही साथ मसल्स की लेंथनिंग हो तो हमारा क्या आ जाएगा, इसेंट्रिक मसल कॉन्ट्रैक्शन। अब कंसेंट्रिक मसल कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, when there is joint movement the muscle shorten, देखिए शार्टनिंग हो रही है, and the muscle attachment move toward each other, तो ये हमारा क्या होगा, concentric muscle contraction. When muscle develop sufficient tension to overcome the resistance of the body segment, the muscle shorten and cause joint movement. ये जो मसल जब शार्ट होती है तो ये जॉइंट का मूवमेंट करते हैं कंसेंट्रिक मसल कॉन्ट्रैक्शन में। Positive work is being done by the muscle because the joint move through a range of motion. और इसमें पॉजिटिव वर्क होता है क्योंकि जॉइंट जो है फुल रेंज ऑफ मोशन की तरफ मूव कर रहा होता है। जैसे इसकी एग्जांपल में देखें तो ये देखिए हमारा, जैसे देखिए डंबल को ये ले जा रहे हैं, ये देखिए, तो इससे क्या हो रहा है, हमारी जो बाइसेप्स हैं उनमें कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, उनकी शॉर्टनिंग हो रही है, एल्बो का फ्लेक्शन हो रहा है इस वजह से। Then हम बात करें कंसेंट्रिक और अदर एग्जांपल की, तो action of the quadriceps in extending the knee when the ascending the stair. जब स्टेयर को असेंड कर रहे हैं, देखिए चढ़ रहे हैं स्टेयर्स पर, तो इससे क्या हो रहा है, वॉक कर रहे हैं, तो इनका जो क्वाड्रिसेप्स मसल है उसमें क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, कंसेंट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। जब ये एक्सटेंड करते हैं नी को, अब इस समय क्या करना है, फ्लेक्स कर रहे हैं नी, जब एक्सटेंड करेंगे तो उसमें कंसेंट्रिक मसल कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलेगा। अगर हम इसेंट्रिक मसल कॉन्ट्रैक्शन की बात करें तो जैसा कि हमने पहले ही बताया, इसमें मसल्स में टेंशन जनरेट होगा, साथ ही साथ मसल की लेंथनिंग होगी। जैसे देखिए, when there is joint motion the muscle appear to lengthen, that is the muscle attachment separated. When a muscle can not develop sufficient tension and is overcome by the external load, it progressively lengthen instead of shortening. इसमें टेंशन को ओवरकम ना हो करने की वजह से जो हमारी मसल्स होती हैं उनमें लेंथनिंग हो जाती है, शॉर्टनिंग की नहीं होती है। तो जब हमारी मसल में लेंथनिंग हो टेंशन जनरेट होने के साथ साथ, तो उसे हम क्या बोलेंगे, इसेंट्रिक मसल कॉन्ट्रैक्शन। इसमें निगेटिव वर्क डन होता है। जैसे कि आपको ये देखिए, हम क्या किए, पहले dumbbell concentric isometric muscle isotonic muscle contraction में जा रहे थे तो एल्बो फ्लेक्स हो रहा था। यहाँ क्या हो रहा है, देखिए एल्बो एक्सटेंड हो रहा है, ये मूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। Then अब अगर हम बात करें आइसो टोनिक सॉरी हाँ आइसोटोनिक ईसेंट्रिक मसल कॉन्ट्रैक्शन की, तो इसमें quadriceps work e eccentrically to decelerate flexion of the knee during descending the stairs. जब हम जीने पर चढ़ रहे होंगे, स्टेयर्स पर जब वॉक कर रहे होते हैं, मीन्स अपवर्ड जा रहे होते हैं, तो हमारी जो क्वाड्रिसेप्स मसल होती है उसका कंसेंट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होता है। और जो हम नीचे आ रहे होते हैं डाउनवर्ड, तो उसमें हमारी क्वाड्रिसेप्स मसल का ईसेंट्रिक मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है। Then isokinetic muscle work की बात करें अगर हम, तो with an isokinetic muscle contraction resistance to the part varies but the velocity or speed stay constant. मतलब जो वेलोसिटी या स्पीड होती है वो हमेशा कांस्टेंट होती है। Hence the velocity of shortening or lengthening of the muscle is constant. इससे क्या होगा, मसल में टेंशन जनरेट होगा, मसल के शॉर्टनिंग भी हो सकती है, लेंथनिंग भी हो सकती है, लेकिन इसमें जो उनकी स्पीड होगी, वेलोसिटी होगी, वो कांस्टेंट रहेगी। It is it can be done only with special equipment. इसको हम स्पेशल इक्विपमेंट से ही मेजर कर सकते हैं इसकी वेलोसिटी को। लाइक जैसे एक इक्विपमेंट होता है साइबेक्स, आर्थोट्रॉन, ऐसे बहुत सारे इक्विपमेंट हैं। जैसे इसके एग्जाम्पल की बात करें तो साइकिलिंग, जब एक साइकिलिंग कर रहा होता है तो मसल के शॉर्टनिंग भी हो रही होती है, लेंथनिंग भी हो रही होती है, लेकिन इसकी जो स्पीड होती है, वेलोसिटी होती है, वो कांस्टेंट होती है। Then अगर हम बात करें आइसो इनर्शियल मसल कॉन्ट्रैक्शन की, the resistance against which the muscle must contract contract remain constant. मतलब जब रेजिस्टेंस अप्लाई करते हैं तो उसके अगेंस्ट मसल जो है रिमेन कॉन्ट्रैक्ट कांस्टेंट हो, उसका जो कॉन्ट्रैक्शन है वो रिमेन कांस्टेंट हो। मीन्स ये अगर एक तरीके से बोले तो आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन की तरह होता है, बट थोड़ा सा डिफरेंस होता है इसमें जो मसल्स पर रेजिस्टेंस लगाया जाता है वो कांस्टेंट होता है। Isoinertial contraction occurs when a constant external load is lifted. जब हम कांस्टेंट एक्सटर्नल लोड जो है लिफ्ट कर रहे होते हैं उस कंडीशन में आइसो इनर्शियल कॉन्ट्रैक्शन होता है। If the moment means torque force produced by the muscle is equal to or less than the resistance to be overcome, मतलब जो रेजिस्टेंस अप्लाई कर रहे हैं उसके इक्वल हो या लेस हो, मसल लेंथ रिमेन अनचेंज, तो इसकी वजह से क्या होगा, मसल की जो लेंथ है वो चेंज नहीं होगी। The muscle contract isometrically. तो आइसो इनर्शियल कॉन्ट्रैक्शन को हम आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन भी बोल सकते हैं, बट थोड़ा सा जो माइनर डिफरेंस है वो आपको समझ में आ गया होगा। Thank you, thank you so much. This is all about types of muscle contraction या types of muscle work. Please video ध्यान से देखिएगा और प्लीज़ हमें वीडियो देखने के बाद ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा।